W W D C
WDC WDC का डका WDC है क्या?
W W D C world wide developer community के लिए Apple हर साल जून में एक इवेंट करता है वर्ल्ड वाइड developer conference. अब दोस्तों आज है पाँच जून पाँच जून को ये इवेंट हुआ है रात के साढ़े दस बजे इंडिया के टाइम के अकॉर्डिंग। एंड दोस्तों इस इवेंट में Apple अपने प्रोडक्ट्स के जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसके नेक्स्ट वर्जन को अपडेट देता है या फिर नेक्स्ट वर्जन को लॉन्च करता है। लेकिन कभी-कभी उसके साथ में ये हार्डवेयर जैसे कि मैकबुक्स हुए या फिर ज़रूरी जो भी हार्डवेयर जो नया लॉन्च करना है वो भी इसके साथ साथ कभी लॉन्च करता है। खैर दोस्तों WWDC 2023 just खत्म हो चुका है और अब मैं वीडियो बनाना स्टार्ट कर चुका हूँ। तो इस वीडियो में मैं सॉफ्टवेयर्स के बारे में बताऊंगा और अगला वीडियो में हार्डवेयर्स के बारे में आपको बना के दे दूंगा। नमस्कार मित्रों, और कैसे हैं आप सभी? BEROJGAR GYANi चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो हम बात करेंगे WWDC में जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट्स हुए, क्या क्या नया मिला हमको, macOS हो चाहे iOS हो चाहे iPadOS हो, उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं iOS 17 की, जो कि आईफोन का ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब दोस्तों iOS 16 हम चला रहे हैं, अब उसमें क्या-क्या अपग्रेड किए गए हैं उसके बारे में आपको फटाफट से बता देते हैं और क्या नया है iOS 17 में। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों यहाँ पर फोन, फेस टाइम और मैसेजेज, इनमें इंप्रूवमेंट किए गए हैं। जैसे कि सबसे बात कर लेते हैं फोन ऐप की, जिससे अपन कॉल करते हैं तो उसमें आप काफ़ी ऑप्शन दे दिए गए हैं आपके कॉलर आईडी के लिए। कहने का मतलब जब किसी का फोन आता है तो सामने जो फोटो दिखता है तो उसको आप अच्छी तरह से मस्त तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे कि हम अपनी लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कोई भी वॉइस मेल है उसमें इंप्रूवमेंट किया गया है। कोई भी सामने से अगर आपको वॉइस मेल भेज रहा है तो उसको आप ट्रांसक्रिप्ट कर सकते हो, मतलब उसको सुनने के बजाय उसको आप पढ़ सकते हो। जो भी वो सामने वाला बोलेगा वो आपके डिस्प्ले पर ट्रांसक्रिप्ट होके आ जाएगा, मतलब आप उसे इजीली वर्ड्स में पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट अपग्रेड किया गया है फेस टाइम में, जिससे कि हम iPhone to iPhone video call करते हैं। उसमें अब एक सिस्टम दे दिया गया है कि भाई साहब अगर सामने वाला बंदा अवेलेबल नहीं है तो उसको आप as a video message shoot करके भेज सकते हो। तो ये अपग्रेड यहाँ पर किया गया है। उसके बाद में नेक्स्ट अपग्रेड किया गया है आपका मैसेज ऐप में। तो मैसेज ऐप में आपको सर्च फिल्टर का ऑप्शन दिया गया है, तो आपके मैसेज में अगर कोई भी चीज़ आप सर्च मारना चाहते हैं उससे सर्च मार सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको एक कैचअप का फीचर दिया गया है, मतलब कोई भी मैसेज, बहुत ज़्यादा मैसेज होकर आपको एकदम टॉप पे पहुंचना है तो एक बटन दबाओ और सबसे ऊपर पहुंच जाओ। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिया गया है आपको स्वाइप टू रिप्लाई। जैसे हम व्हाट्सअप व्हाट्सअप में करते हैं, स्वाइप किया और वो ऑप्शन नीचे आ जाता है और उस पर हम रिप्लाई कर देते हैं, तो वो ऑप्शन यहाँ पर मैसेज में ऐड कर दिया गया है। और दोस्तों मैसेज में भी आपको ट्रांसक्रिप्ट वाला फीचर दिया, मतलब सामने वाले बंदे ने अगर आपको वॉइस मैसेज भेजा है तो उसको आप सुनने की बजाय पढ़ सकते हो, वो जो भी बोलेगा वो ट्रांसक्रिप्ट होकर आपके डिस्प्ले पर आ जाएगा। मैसेज में नेक्स्ट फीचर अपग्रेड किया गया है इनलाइन लोकेशन का, मतलब जिस बंदे से भी आप बात कर रहे हो फ्रेंड्स एंड फैमिली में उसको आप अपनी लोकेशन भेज सकते हो। अब इसका फायदा कैसे होगा, तो उसके लिए एक चेक इन फीचर हमको दिया गया है, जिसकी वजह से दोस्तों आप अपने जिससे भी बात कर रहे हो वहां पर चेक इन वाले फीचर को ऑन कर दो उसके बाद में मानो लेट नाइट आप आ रहे हो या फिर अर्ली मॉर्निंग आप वॉक करके घर जा रहे हो तो सामने वाले बंदे को जब आप घर पहुंच जाओगे तो पता चल जाएगा कि बंदा घर पहुंच चुका है। That is a safety feature. And also अगर आप घर नहीं पहुंचे हो, कोई दुर्घटना घट जाती है, कुछ भी हो जाता है, तो सामने वाले बंदे को आपकी लास्ट लोकेशन जो भी है, बैटरी परसेंटेज वॉट एवर जो आपकी फ़ोन की सिचुएशंस होती है उस टाइम की, वो सामने वाले इंसान को भेज देगा। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। मैसेज में आई मैसेज वाले ऑप्शन में आपको स्टिकर्स वाले फीचर दिए गए हैं, मतलब नए स्टिकर्स को आप अपने मैसेज में यूज कर सकते हैं। कोई भी आप चैटिंग करें तो वहां पर अलग अलग स्टिकर्स को यूज कर सकते हैं। इवन दोस्तों हम देखते हैं कि आईफोन में अपनी फोटो को ऐसे टैप करके अलग से हटा लेते हैं, सब्जेक्ट को अलग कर सकते हैं, तो उनको भी अब एज ए स्टिकर यूज कर सकते हैं। मान लो अगर कोई लाइव फोटो है, एज ए जीआईएफ अपना स्टिकर बना सकते हैं, which is very cool feature. उसके बाद में नेक्स्ट अपग्रेड किया गया है एयर ड्रॉप में। तो एयर ड्रॉप में क्या होता है कि दोस्तों एक आईफोन से दूसरे आईफोन में हम कोई भी फोटो या वीडियो कुछ भी भेज सकते हैं विद इन सेकेंड्स। लेकिन दोस्तों एक और ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है कि अपन को अलग से एयर ड्रॉप में सामने वाले पर्सन की जो आईडी है या फिर एप्पल फोन का जो भी नाम है उसको चूज करने की जरूरत नहीं है। आपको दो आईफोन आपस में पास में ले जाने हैं और जो भी कॉन्टैक्ट या फिर जो भी आप देना चाहते हैं वो आपस में सीमलेसली चले जाएंगे, जैसे कि पुराने नोकिया फोन को चिपका के करते थे, लेकिन ये एडवांस टेक्नोलॉजी है। लेकिन दोस्तों एयर ड्रॉप में एक और चीज अपग्रेड की गई है कि पहले जब हम एयर ड्रॉप यूज करते थे तो उसमें एक फाइल से दूसरी फाइल भेज रहे हैं, लेकिन अगर अपना कनेक्शन लॉस्ट हो गया या फिर दूर चले गए तो वो रुक जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अगर आप दूर भी चले गए तो वो इंटरनेट के थ्रू बहुत सारी चीजें सामने वाले बंदे को भेज देगा। That is good. Next upgrade किया गया है आपके कीबोर्ड में। कीबोर्ड में ऑटो करेक्ट एंड डिक्टेशन। तो auto correct and dictation already है फोन में, लेकिन इनको इंप्रूव किया गया है। ऑटो करेक्ट मतलब कोई भी अगर आप सेंटेंस या फिर कोई भी वर्ड गलत लिख देते हो तो वो उसको एकदम ठीक करके बता देता है और उसको ठीक कर देता है, तो उसको और भी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। या फिर दोस्तों हम किसी भी चीज़ को बोलकर लिखना चाहते हैं तो जो डिक्टेशन है, जो भी हम बोल रहे हैं उसको सही तरीके से और भी बेटर तरीके से ये लिख पाएगा। तो ये यहाँ पर इंप्रूव कीबोर्ड में किए गए हैं। उसके बाद में दोस्तों एक नया एप्लीकेशन इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम है जर्नल। जर्नल मतलब डायरी। दिन भर में आप जो भी फोटो खींच रहे हो, जो भी काम कर रहे हो, तो उसको आप एज ए जर्नल रख सकते हो और वो उसको लॉक वॉक भी कर सकते हो। मतलब सिक्योर तरीके से अपने फोन में अपनी एक पर्सनल डायरी बना सकते हो, सिंपल। एंड उसके बाद में नेक्स्ट जो फीचर दिया गया है वो मुझे काफ़ी कूल लगा, काफ़ी खूबसूरत लगा, स्टैंड बाय। अब दोस्तों स्टैंड बाय मतलब रात में आप सोते समय अपने फ़ोन को डॉक करके रखते हो, मैग सेफ पर या कहीं पर भी उसको आप लगा कर रखते हो, तो उसमें आपको फीचर दिया गया है कि उस पर आपको वॉच, उसके डिस्प्ले पर खूबसूरत खूबसूरत डिस्प्ले आप देख सकते हो, चाहे वो टाइम की हो, वेदर की हो, मतलब जो भी आप रखना चाहो वो आप इस पर देख सकते हो और वो लुक में काफ़ी कूल लगता है। मुझे सबसे बेस्ट लगा रात में जो लाल वाली लाइट जलती है तो वो काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही थी, तो वो वाला फीचर मुझे वाकई काफ़ी मज़ेदार लगा। एंड दोस्तों उसके बाद में सीरी में हे सीरी बोलते हैं तो केवल सीरी बोलने से भी काम चल जाएगा। और उसके बाद में आपको ऑफलाइन मैप वाला ऑप्शन दे दिया गया है, मतलब मैप में आप कोई भी लोकेशन का ऑफलाइन मैप डाउनलोड कर सकते हो, गूगल मैप बहुत पहले से दे रहा है। तो ये सभी features अपग्रेड होकर हमारे आईफोन में iOS 17 के रूप में मिल जाएंगे, लेकिन सितंबर में जब नए फोन लॉन्च होते हैं उसके साथ में इसका फाइनल वर्जन आता है।
पब्लिक बीटा एक सप्ताह बाद में आएगा और इसका डेवलपर बीटा कल से ही मिलना चालू हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं iPadOS 17 की, iPadOS 17 की। अब दोस्तों iPadOS ज़्यादा साल नहीं हुए आए हुए, कुछ ही सालों से आ रहा है। पहले तो iOS ही इसको मिलता था, लेकिन दोस्तों iPadOS में क्योंकि पेंसिल यूज होती है, बहुत कुछ फीचर होते हैं जो आईफोन से अलग होते हैं, तो इसके लिए अलग से ऑपरेटिंग सिस्टम दिया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर जो इंप्रूवमेंट किए गए वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर विजिट्स एंड लॉक स्क्रीन में आपको इंप्रूवमेंट दिया गया है, मतलब इसकी लॉक स्क्रीन को अब आईफोन की तरह हम अलग-अलग तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद में जो अलग-अलग विजिट्स हैं, जैसे कि वैसा आपने उबेर बुलाई तो उबेर अभी कहाँ पर है, या फिर किसी भी मैच का लाइव स्कोर देखना तो उसके लिए विजिट दे दिया। तो इस तरीके से विजिट्स एंड लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करने का ऑप्शन आपको दिए गए हैं। वैसे iPadOS में विजिट ऑप्शन पहले भी थे, लेकिन अब इसको थोड़ा सा बेटर तरीके से इंप्रूव करके दिया गया है। नेक्स्ट फीचर आपको आईपैड में हेल्थ एप्लीकेशन दे दिया गया है, जो कि आईफोन में पहले से था। मोस्टली आपकी हेल्थ को ट्रैक करने के लिए वॉच के थ्रू या फिर जो भी आपकी हेल्थ है तो उसको किस तरीके से ट्रैक करना है, नाइट स्लीप हुआ, फलाना ढिमाका, तो वो सब हेल्थ ऐप में आता है, वो आपको आईपैड में भी दे दिया है। नेक्स्ट फीचर जो आईपैड में दिया है वो मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा, पीडीएफ। अब दोस्तों इसमें क्या होता है कि कोई भी पीडीएफ फाइल है, जैसे कोई फॉर्म हुआ तो उस फॉर्म को आप फिल करना चाहते हैं तो आपको उसको प्रिंट करने की जरूरत नहीं है, उसमें आप डायरेक्ट उनको मतलब जो भी एड्रेस है, एड्रेस है, जो भी कुछ है वो सेलेक्ट हो जाएगा और आप डायरेक्टली कीबोर्ड से टाइप करके उनको फिल कर सकते हो, या फिर कोई सिग्नेचर करना चाहते हो तो डिजिटल सिग्नेचर कर सकते हो। तो ये सब फीचर उस पीडीएफ के साथ आप कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट फीचर अपग्रेड हुआ है आपका नोट्स में, तो नोट्स के अंदर भी आप सारी पीडीएफ फाइल को यूज कर सकते हो, मतलब स्टूडेंट के लिए काफी बेहतर फीचर होने वाला है। एंड दोस्तों एक और अच्छी बात ये लगी, ये कहते हैं सेक्सी टेक्नोलॉजी जो होती है वो यही होती है। दो स्टूडेंट है, दोनों के पास आईपैड है, मतलब कोई भी एक प्रोजेक्ट है उस पर एक साथ काम कर सकते हैं, मतलब वो बंदा के पास फाइल है, ये फाइल है, तो एक ही फाइल पर दोनों सीमलेसली वर्क कर सकते हैं, वो इधर लिख सकता है, वो उधर, और एक जगह वो काम हो जाएगा। तो दैट इज सो कूल. बाकी दोस्तों iOS 17 मतलब आईफोन में जो जितने भी फीचर दिए गए, लाइव स्टिकर, मैसेज वैसेज, वो सब आपको iPadOS में भी मिलेंगे। अब बात करते हैं macOS की। Apple का जो कंप्यूटर लाइनअप है उसको मैक कहते हैं, जैसे कि मैकबुक हुआ, मैकबुक प्रो, स्टूडियो, जितने भी कंप्यूटर लाइनअप है तो उसके लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको macOS कहते हैं। अब दोस्तों जो macOS हम प्रेजेंट में चला रहे हैं उसका नाम है macOS Ventura, और हर साल इसका नाम बदलता है, तो इस साल इसका नाम रखा गया है
macOS Sonoma.
तो दोस्तों क्या क्या फीचर अपग्रेड किए हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आईफोन और आईपैड में जितने भी एप्लीकेशंस हैं तो उसमें से काफ़ी कुछ यहाँ पर मैकबुक में काम करते हैं मैक ओएस में। तो macOS Sonoma में सबसे पहला फीचर जो अपग्रेड किया गया है वो है विजेट्स का। पहले विजेट्स को हम नोटिफिकेशन सेंटर में ही देख पाते थे, मतलब बगल से वो स्वाइप होकर निकलता है तो वहीं से देख पाते थे, लेकिन फाइनली डिस्प्ले पर भी हम अपने विजेट्स को रख सकते हैं। वो मुझे काफ़ी कूल लगा, मतलब मुझे ये फीचर चाहिए था। तो बढ़िया है भाई साहब, विजेट्स आप अपनी डिस्प्ले पर कहीं भी लगा सकते हैं।
और अगर आप कोई भी विंडो उसके साथ में खोल रहे हैं तो विजिट्स पीछे की तरफ फेड हो जाएंगे और जैसे ही वॉलपेपर चेंज होता है तो उसके साथ में उसका जो कलर टोन है वो भी चेंज हो जाएगा। तो ब्यूटीफुल तो ये लगता है, मतलब ये बात तो बोलनी पड़ेगी, Apple चाहे आईफोन में हो, आईपैड में हो, चाहे ऑपरेटिंग सिस्टम में जो भी काम करता है तो वो काफ़ी ना सुंदर तरीके से करता है और दिखने में काफ़ी कूल एनिमेशन हुआ, सब कुछ काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। खैर दोस्तों macOS में अब विजिट्स को और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से हम यूज कर पाएंगे, वो भी डायरेक्टली स्क्रीन पर। विजिट्स के बाद में जो macOS में अपग्रेड किया है वो है गेमिंग। अब दोस्तों गेमिंग गेमिंग की बात आती है तो दोस्तों हमको याद आता है कि भाई साहब मैक में गेम तो हम खेल ही नहीं सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैक में हम गेम खेल सकते हैं वो वाले जो मैक सपोर्टेड हैं। मैक के लिए हैवी गेम भी आते हैं लेकिन वो केवल मैक के लिए ऑप्टिमाइज होकर बने हुए होते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर डेथ स्ट्रैंडिंग करके एक नया गेम जो कि हमको मिलने वाला है, तो उसमें यहाँ पर हमको कोई गेमिंग मोड करके और ये कुछ ऑप्शन हमको दिए गए हैं जिससे कि हमारी जो गेमिंग परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छी हो जाएगी। मतलब मैक बैकग्राउंड के चल रहे सारे एप्लीकेशन को स्लो डाउन कर देगा, हटा देगा जब आप गेम खेल रहे होंगे, और सारा जो पावर है वो गेम पर लगा देगा। तो हाँ, मैक में आप गेमिंग कर सकते हो, लेकिन जो गेम मैक के लिए बने हैं, ये नहीं कि भाई साहब प्ले स्टेशन वाले भारी भारी भरकम गेम इसमें चला रहे हो, नहीं, वैसा नहीं होता है। उसके बाद में जो नेक्स्ट अपग्रेड मिला है वो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का। मतलब ऐसा आप कोई भी कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हो तो उसको और भी ज़्यादा इम्प्रूव किया गया है, अपनी प्रेजेंटेशन को और भी बेटर तरीके से आप दिखा सकते हो। तो ये अपग्रेड मिला है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, और ये आपकी जैसे जूम कॉल हुई या फिर जो भी थर्ड पार्टी सपोर्टेड ऐप है उन सभी के साथ में काम करेगा। उसके बाद में नेक्स्ट अपग्रेड किया गया है सफारी में। सफारी Apple का वेब ब्राउजर है, तो सफारी में सबसे पहला फीचर अपग्रेड किया गया है इसके प्राइवेट विंडो में या फिर प्राइवेट मोड में। अब दोस्तों यहाँ पर फायदा ये है कि आपको जो भी कुछ देख रहे हो और आप नहीं चाहते किसी को दिखाना, जैसे कि मान लो आप देख रहे हो भौजी करेल पाउट देवर हो गए रन आउट और ऐसी फिल्म आप देख रहे हो, लेकिन आप ऐसा उसको प्राइवेटली देखना चाहते हो कोई ना देखे, तो उसको आप लॉक कर सकते हो उस विंडो को ताकि कोई और ना देख सके। आपके लिए बहुत सोचता है Apple भैया, बेफिक्र होके देखिए। उसके बाद में दोस्तों आपको प्रोफाइल वाला फीचर दिया गया, मतलब आप अलग अलग सफारी की विंडो खोल रखे हो तो जैसे काम के लिए अलग प्रोफाइल आपने बना रखी है या फिर स्टडी के लिए अलग बना रखी है, तो अलग अलग प्रोफाइल को अलग अलग ईजिली यूज कर सकते हो। तो ये फीचर भी यहाँ पर इसमें ऐड किया गया है या फिर इंप्रूव किया गया है। एंड दोस्तों सफारी में एक कमाल का फीचर और ऐड किया गया है जिसका नाम है वेब ऐप। इसमें क्या होता है दोस्तों, कोई भी वेबसाइट आप बार बार सर्फ कर रहे हो जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, कुछ भी, तो उसको आप एक ऐप के जरिए बनाकर रख सकते हो। एक ऑप्शन आ जाएगा जिसके बाद वो वेबसाइट है वो आपको एक ऐप के तौर पर दिख जाएगी, मतलब जब भी आप उसको खोलोगे तो डायरेक्ट आप अलग से आप एक ऐप के तौर पर बना सकते हो। तो ये वाला फीचर काफी कमाल का लगा और ये काफी यूजफुल होने वाला है। तो दोस्तों macOS के ये सारे अपग्रेड आपके मैक डिवाइसेज पर macOS Sonoma के नाम से मिल जाएंगे। इसका डेवलपर बीटा अवेलेबल हो चुका है एंड इसका पब्लिक बीटा एक वीक में आ जाएगा, और जब इसका फाइनल वर्जन आएगा तो वैसा वही सितंबर के आसपास आएगा, जब भी आएगा आपको मिल जाएगा।
नेक्स्ट है वॉच ओएस, Apple की वॉचेज में रनिंग होने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका tenth version watch OS ten आ चुका है। तो दोस्तों इसमें क्या क्या फीचर आए हैं हम जल्दी से आपको बता देते हैं। सबसे पहले विजिट्स आपके इसमें भी आ गए, आपके जस्ट क्राउन जो होता है इसके बगल में जो घुमाने वाला, तो इसको जस्ट ऊपर करोगे तो नीचे इसके अलग अलग विजिट्स आने लग जाएंगे, तो ये ऑप्शन इसमें ऐड किया गया है। उसके बाद में Apple watch में दो नए फेस ऐड किए गए हैं, एक है पैलेट, एक है स्नूपी, मतलब एक एनिमेटेड वाला है और एक कलरफुल सा है, मतलब दो नए फेस ऐड किए हैं। उसके बाद में Apple के जो यूजर इंटरफेस है, इसके ऐप ऐप है, उसमें भी हल्के फुल्के बदलाव किए गए हैं। उसके बाद में कुछ स्पोर्ट फीचर्स में भी यहाँ पर अपग्रेड किया गया है, जैसे साइकिलिंग एंड हाइकिंग। तो हाइकिंग में जैसे कौन सी लोकेशन पर आप हो, कितनी एल्टीट्यूड है, कहाँ चढ़ रहे हो, तो उन सब के बारे में थोड़ा अपग्रेड ये दिया गया है। या फिर साइकिलिंग करते समय कितना क्या चला लिया, कितनी कैलोरीज हो गई, तो ये सब है, इसको और भी बेटर तरीके से इम्प्रूव करके अपग्रेड किया गया है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हेल्थ वाले जितने भी फीचर्स हैं, जैसे माइंडफुलनेस, मेंटल हेल्थ के लिए या फिर फिजिकल हेल्थ के लिए, तो इन सब के लिए थोड़े थोड़े मतलब इंप्रूवमेंट, क्योंकि Apple watch एक ऐसी वॉच है जो काफ़ी सर्टिफाइड है, इसके डेटा पर काफ़ी बिलीव किया जा सकता है, इसलिए यहाँ पर काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड भी अपग्रेड यहाँ पर किए गए हैं। तो दोस्तों ये थी main main operating system update, क्योंकि ज़्यादातर लोग यहाँ पर आईफोन, आईपैड, मैकबुक या फिर आपके Apple watch यूज करते हैं। बाकी दोस्तों कई घरों में यहाँ पर Apple टीवी हुआ या फिर आपके एयरपॉड्स हुए, तो बाकी छोटे मोटे जितने भी गैजेट्स हैं उनके लिए भी अपग्रेड आपको सेम टाइम पर मिल जाएगा। एंड ये सारे इवेंट का है जो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर उनके अपग्रेड देखना चाहते हो तो आप डायरेक्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप Apple की डिवाइसेज यूज करते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप कौन सी डिवाइस यूज करते हो एंड आपको कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन सा फीचर सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा। एंड दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।